How to write methodology in quantitative research. So in quantitative research, uh, जब हम रिसर्च को रिपोर्ट करते हैं तो methodology भी आप रिपोर्ट करते हैं। तो अगर तो आप थीसिस के लिए रिपोर्ट कर रहे हैं methodology तो वो थोड़ी सी डिफरेंट तरीके से रिपोर्ट होगी, और अगर आप पेपर रिसर्च आर्टिकल लिख रहे हैं तो उसमें ज़रा methodology एलिमेंट्स उसके वही होंगे पर पर थोड़ा सा उसको हम डिफरेंट स्टाइल से रिपोर्ट करते हैं। तो methodology अगर हम थीसिस के लिए लिखते हैं तो we write a chapter to explain the procedures involved in conducting the research. हम बड़ी डिटेल के साथ बात करते हैं कि जो हमने रिसर्च डिज़ाइन सेलेक्ट किया और उसमें जो है हमने कैसे जो है उस डिज़ाइन में बहुत सारे जो है एक्टिविटीज़ इन्वॉल्व थी वो कैसे कंडक्ट की। So this chapter helps the reader to understand the nature of research. ये चैप्टर जो है वो रीडर को जस्ट फैसिलिटेट करता है कि वो नेचर ऑफ रिसर्च को समझ सकता है इस चैप्टर को पढ़ने के बाद। And the information provided in the methodology section allow people to check whether your approach is accurate or dependable. आप जब ये सारा लिख देते हैं methodology में कि आपने रिसर्च कैसे कंडक्ट की, तो फिर रीडर ये डिसाइड करता है कि वो कितनी आपने एक्यूरेटली चीज़ें की हैं या आपके जो रिज़ल्ट्स हैं वो कितने डिपेंडेंट हैं, कितने रिलायबल हैं। इसके अगर सेक्शंस की बात की जाए तो इसका पहला सेक्शन जो है, अगर आप थीसिस के लिए methodology लिख रहे हैं तो वो रिसर्च पैराडाइम का होता है। और रिसर्च पैराडाइम जैसे कि Quantitative Research में पॉजिटिविज्म एपिस्टेमोलॉजी है, तो आप इसमें बात करेंगे कि how does positivism suit to your research question, यानी आपका जो रिसर्च प्रॉब्लम और क्वेश्चन है उसको पॉजिटिविज्म कैसे एड्रेस करता है, कैसे उसको सूट करता है। फिर इसके बाद हम रिसर्च डिज़ाइन पे आ जाते हैं। तो जो दो पॉपुलर रिसर्च डिज़ाइन है, सर्वे या आपकी लॉन्गिट्यूड एक्सपेरिमेंट्स जो स्टडी है क्वांटिटेटिव के जो दो पॉपुलर रिसर्च डिज़ाइन है, इनमें से अगर आपने कोई एक सेलेक्ट किया तो क्यों किया और किन बुनियादों पे किया, आप वो एक्सप्लेन करते हैं। फिर आपका टाइम इन रिसर्च क्या है, क्रॉस सेक्शनल है या लॉन्गिट्यूडनल है, वो भी आप इसी में बताते हैं रिसर्च डिज़ाइन में। इसके बाद आपका जो अगला सेक्शन होता है वो है स्टडी सेटिंग्स का। तो in study settings you actually tell the reader where you have conducted this study and with whom you have conducted with uh, this study, what were your respondents and from where they belong to. Uh, इसके बाद अगर हम uh, बात करें तो in methodology you actually tell the readers about the data collection procedure के आपने डाटा कैसे कलेक्ट किया। तो Quantitative Research में सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, डाटा कलेक्शन प्रोसीजर को एक्सप्लेन करते हुए आप एस्टिमेशन करते हैं सैंपल साइज़ की कि आपका सैंपल साइज़ क्या है। फिर उस सैंपल साइज़ से डाटा कलेक्ट करने के लिए आपकी सैम्पलिंग टेक्निक और स्ट्रेटजी क्या रही है, आप उसके बारे में बताएंगे। और फिर एंड पे इसमें बताएंगे कि, कि क्या आपका रिस्पांस रेट रहा इस स्टडी के लिए। उसके बाद आप टूल ऑफ डाटा कलेक्शन बताएंगे कि आपका टूल स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू था, पोस्टल जो है सर्वे था, ऑनलाइन सर्वे था, कौन सा था और आपने जो है किस टूल के साथ डाटा कलेक्ट किया। टूल ऑफ डाटा कलेक्शन को डिस्कस करने के बाद आप बात करते हैं वेरिएबल्स ऑफ द स्टडी की कि आपके मेन वेरिएबल्स क्या हैं स्टडी में, तो आप उनको डिस्कस करेंगे। और इनको डिस्कस करने के बाद आप एथिकल कंसिडरेशन, जो एथिकल इश्यूज़ हैं उनके उनको डिस्कस करेंगे। और उनको डिस्कस करने के बाद आप फील्ड एक्सपीरियंस, यानी आपने जो डाटा कलेक्ट किया उसमें आपको क्या चैलेंजेस आए, आपको क्या प्रॉब्लम्स आई, वो रिपोर्ट करेंगे। और at the end of this chapter you will tell the reader about your analysis plan, कि आपका एनालिसिस प्लान क्या था। अगर रिसर्च आर्टिकल की बात करें तो रिसर्च आर्टिकल में हम ये तमाम स्टेप्स को रिपोर्ट करते हैं, but in a very brief manner. Research article क्योंकि आपने एक स्पेसिफिक वर्ड लिमिट में लिखना होता है, तो वहाँ पे आप ये सारे स्टेप्स के बारे में बताते ज़रूर हैं, पर बड़े ही ब्रीफ वे में, और इसको ज़्यादा डिटेल में वहाँ पे डिस्कस नहीं करते।